नमस्कार बच्चों, मेरा नाम मीनाक्षी शर्मा है और मैं आपकी हिंदी टीचर हूँ। कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ कि आप सभी घर में स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। आज मैं आपको आपकी पाठ्यपुस्तक आरबीएससी हिंदी कक्षा पाँच का छठा पाठ स्वस्थ तन सुखी जीवन के बारे में पढ़ाऊंगी। जैसा कि बच्चों इसके नाम से ही हमें पता चलता है, स्वस्थ तन, तन मीन्स शरीर और सुखी जीवन। जब हमारा शरीर स्वस्थ होता है तभी हमारा जीवन कैसा होता है? सुखी होता है, सुखमय होता है। जब हमारा शरीर अच्छा होता है, स्वस्थ होता है, तभी हमें सब कुछ अच्छा लगता है और हमारा जीवन कैसा हो जाता है? सुखी हो जाता है। इसी के बारे में इस पाठ में बताया गया है। तो आइए आप मेरे साथ पढ़िए। शाम हो गई। दादाजी चौक में मुड्डे पर बैठकर बच्चों को पुकार रहे थे, मगर बच्चे तो मोबाइल गेम पर डटे हुए थे। शाम का समय था और दादाजी किस पे बैठे हुए थे? मुड्डे पर, और बच्चों को बुला रहे थे, लेकिन बच्चे किस में लगे हुए थे? मोबाइल गेम में, जैसा कि आप सभी लगे रहते हो। आखिर सुषमा ने उनके बीच जाकर कहा। सुषमा कौन है? बच्चों की माँ, दादाजी की बहू। अरे क्या मिल जाएगा तुम्हें इन खेलों से? तो वो बच्चों को जाकर डांटती है कि अरे तुम्हें इन खेलों से क्या मिल जाएगा, दादाजी के साथ बैठो तो दो बात काम की सीखोगे। तोशी, बिट्टू, हनी तीनों चलो बाहर। तो वो उनकी जो माँ है उनका नाम क्या है? सुषमा। किनकी माँ है? तोशी, बिट्टू और हनी, उनके तीन बच्चे हैं। तो तीनों को डांट कर कहती है, तीनों किस में लगे हुए हैं? मोबाइल गेम में। तो तीनों को डांट कर कहती है कि तुम्हें इन मोबाइल गेमों से क्या मिल जाएगा, अगर तुम दादाजी के पास बैठोगे तो कुछ काम की बात सीखोगे। आप भी अपने बड़ों से कुछ अच्छी बातें सीखते हो ना, उसी लिए। तो फिर वो बच्चे कह रहे हैं हाँ मम्मी आप सही कह रही हैं, दादाजी की हर बात पते की है। तो कहते हैं कि आप बिल्कुल सही कह रही हो मम्मी, दादाजी की हर बात पते की है, मतलब हर बात ज्ञान की है। कल भी तो कहानियों में कितनी अच्छी बातें समझाई थी। दादा दादी क्या होते हैं? दादा दादी नाना नानी जो बड़े होते हैं वो क्या करते हैं? बच्चों को कहानी कहानी में अच्छी अच्छी बातें सिखा देते हैं। तोशी ने कहा और उसके साथ तीनों बच्चे दादाजी के पास आकर बैठ गए।
वे बैठे तो किराएदार के दोनों बच्चे खुशी और अनु भी पास आकर बैठ गए। तो उनके मकान में किराए पे जो रहते थे खुशी और अनु, वो भी उनके पास आकर बैठ गए दादाजी के पास। उनके हाथ कैसे थे? साफ नहीं थे, पाँव भी गंदे थे। उन्हें देखते ही, उनको देखते ही दादाजी की भौहें ऐनक के फेरे से भी बाहर तक तन गईं। मतलब उन्हें बहुत गुस्सा आ रहा था, वो ऐसे घूर के देखने लगे, चश्मे से भी आंखों को बाहर तक आ गई उनकी आंखें गुस्से में। वे कहने लगे, बुरी बात है गंदगी, अच्छी बात है सफाई। तो बता रहे हैं कि गंदगी कैसी बात है? बेकार बात है, गंदी बात है, बुरी बात है। और सफाई कैसी है? अच्छी है। गंदगी क्या लाती है? बीमारी। और सफाई क्या करती है? हमें बचाती है। बच्चों ने खुशी और अनु की ओर देखा, तब तक वे हाथ पांव धोकर आ बैठे। तो वो क्या समझ गए कि दादाजी ने जब आँख चश्मे से भी आंखों को बाहर निकाल के देखा ना गुस्से में, तो वो समझ गए कि हमको हाथ पैर हमारे गंदे हैं, इसीलिए दादाजी गुस्सा कर रहे हैं। तो वे तुरंत जाके हाथ पांव धोकर आकर बैठ गए। फिर दादाजी ने उनको क्या दी? शाबाशी दी और बोले, साफ सफाई रखो भाई, अच्छी तबीयत हो, उसके लिए साफ स्वच्छ रहना और वातावरण को भी साफ सुथरा रखना जरूरी है। यदि हमारा मतलब जब हमारा स्वास्थ्य अच्छा हो तो उसके लिए हमें क्या करना चाहिए? खुद भी साफ रहना चाहिए और अपने चारों ओर के वातावरण को भी साफ रखना चाहिए। तंदुरुस्त हो तो हमें सब कुछ अच्छा लगता है। वो बता रहे हैं कि जब हम स्वस्थ होते हैं तो हमें सब कुछ अच्छा लगता है, हंसने हंसाने का मन करता है, रात को नींद भी अच्छी आती है। और सुबह कैसे उठते हैं? तरोताज़ा। जब पूरी नींद होती है तो व्यक्ति कैसा उठता है? स्वस्थ, बिल्कुल बिल्कुल तरोताज़ा। हर काम फटाफट करते हैं क्योंकि हमारी नींद पूरी हो जाती है और हमारा शरीर स्वस्थ है। और आलस्य हमारे पास तक नहीं फटकता, मतलब हमारे पास भी नहीं आता। हाँ दादाजी, खाना भी अच्छा लगता है, बिट्टू बोला। बिल्कुल सही कहा तुमने, भोजन पचता भी ठीक है और हमें भूख भी अच्छी लगती है जब हम स्वस्थ होते हैं। तो बच्चों, आज मैं आपको इस पाठ का इतना को इतना ही पढ़ाऊंगी और इसके जो हमने पढ़ा है इसके प्रश्न उत्तर करवाऊंगी। इन्हें आप अपनी उत्तर पुस्तिका में लिख लीजिए। कक्षा पाँच, विषय हिंदी, पृष्ठ संख्या पच्चीस, स्वस्थ तन सुखी जीवन, भाग एक। पहला प्रश्न है, बच्चे किस पर गेम खेल रहे थे? किस पर गेम खेल रहे थे बच्चे? बच्चे मोबाइल पर गेम खेल रहे थे।
प्रश्न दूसरा है, सुषमा के बच, सुषमा ने बच्चों के बीच जाकर क्या कहा? जो उनकी माँ थी तो उन्होंने क्या कहा था? सुषमा ने बच्चों के बीच जाकर कहा, अरे क्या मिल जाएगा तुम्हें इन खेलों से? दादाजी के साथ बैठो तो दो बात काम की सीखोगे। तोशी, बिट्टू, हनी तीनों चलो बाहर। किराएदार के बच्चों का क्या नाम था? क्या नाम था बच्चों? खुशी और अनु। तो उत्तर लिखेंगे, किराएदार के बच्चों का नाम खुशी और अनु था। प्रश्न चौथा है, दादाजी की भौहें ऐनक के फेरे से भी बाहर तक क्यों तन गईं? तो उत्तर लिखेंगे, किराएदार के बच्चे, दोनों बच्चे खुशी और अनु दादाजी के पास आकर बैठ गए। उनके हाथ साफ नहीं थे, पाँव भी गंदे थे। उनको देखते ही दादाजी की भौहें ऐनक के फेरे से भी बाहर तक तन गईं। प्रश्न पाँच है, स्वस्थ तन से सुखी जीवन कैसे होता है? तो इसका उत्तर लिखेंगे, तन स्वस्थ हो तो हमें सब कुछ अच्छा लगता है, हंसने हंसाने का मन करता है, रात को नींद भी अच्छी आती है और सुबह तरोताज़ा उठते हैं, हर काम फटाफट करते हैं, आलस्य हमारे पास तक नहीं फटकता और इससे जीवन कैसा बन जाता है? सुखी बन जाता है। प्रश्न छः है, हाँ दादाजी खाना भी अच्छा लगता है, यह वाक्य किसने कहा? यह वाक्य किसने कहा था? यह वाक्य बिट्टू ने कहा। तो बच्चों, आप इन प्रश्नों को अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसका शेष पार्ट पढ़ाऊंगी। धन्यवाद।